17 नवंबर 2023 को सूर्य तुला राशि यानी अपनी नीच राशि को छोड़कर वह मंगल की राशि वृश्चिक राशि में जा रहा है। इससे किन राशि वालों को क्या लाभ होगा, क्या हानि हो सकती है, कौन सी राशि वालों को शुभ रहेगा, अशुभ रहेगा, इस सब के बारे में आज हम आपको बताएंगे। वर्तमान में मेष राशि में जो है वो गुरु विराजमान है। इसके बाद कन्या राशि में शुक्र और केतु साथ में युक्ति करके बैठे हुए हैं। शुक्र अपनी नीच राशि में बैठा हुआ है। इसके बाद हम वृश्चिक राशि की बात करेंगे तो इसमें जो है मंगल और बुध है। वहीं 17 नवंबर 2023 से सूर्य भी इस राशि में आ जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे धनु राशि में चंद्रमा है और कुंभ राशि में शनिदेव विराजमान है। साथ ही मीन राशि में जो है वो राहु है। सूर्य के राशि परिवर्तन करने के बाद मेष राशि से मीन राशि तक किन किन राशियों में क्या क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, उनके राशिफल के बारे में जानिए। हम शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि वालों का स्वास्थ्य लाभ अच्छा रहेगा, उनमें एक नई प्रकार की ऊर्जा रहेगी, उनकी रुचि जो है वो धार्मिक कार्यों में बढ़ेगी। इसके बाद हम बात करेंगे वृषभ राशि की। वृषभ राशि में जो है इनकी थोड़ी सी आय प्रभावित रहेगी। ये नए खर्च करने से बचे, व्यापार में पूंजी लगाने से भी बचें, थोड़ा दाम्पत्य जीवन में भी वाद विवाद की स्थिति हो सकती है, जीवन साथी से किसी प्रकार का विवाद बन सकता है। अभी किसी भी प्रकार का नया इन्वेस्टमेंट या नया खर्च आप नवंबर 17 नवंबर के बाद अगले एक महीने तक ना करें। इसके बाद हम बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में जो है कि वो उनको रुका हुआ पैसा मिलने की संभावना बन रही है। उनका रुका हुआ पैसा जो है उन्हें मिल सकता है। व्यापार में बढ़ोतरी हो रही है इनके, है ना, अच्छी संभावनाएं बन रही है। आने वाला समय आपके लिए एक अच्छा अवसर ला सकता है। कर्क राशि वालों के लिए हम बात करेंगे, परिवार कुटुंब का पूरा सहयोग इनके साथ में रहेगा। परिवार में कुछ कहीं से धन प्राप्त हो सकता है, किसी कहीं से अचानक राशि प्राप्त मिल सकती है। विशेषतः ये महिला पक्ष की अगर बात करेंगे तो महिलाओं, अगर कोई महिला है तो उनके साथ यह संभावना अधिक बनेगी। सिंह राशि वालों के लिए बात करेंगे तो काम धंधा व्यापार को लेकर पूरी ऊर्जा लगाइए, मान सम्मान प्रतिष्ठान आपको बढ़ने वाली है। कन्या राशि वाले, आय पूर्णतः दिक्कतों से भरी रहेगी आपकी। कोई महिला आपको गुमराह कर सकती है, आपको परेशान कर सकती है, किसी किसी प्रकार का आपको लालच दिखा सकती है, तो आपको इस समय सावधान रहना चाहिए, अपना किसी प्रकार की पूंजी लगाने से बचना चाहिए। तुला राशि वाले, वर्तमान समय आपके लिए जो नवंबर का माह है वह आपको कोई किसी चीज़ को लेकर भ्रमित कर सकते हैं, आप कंफ्यूज हो सकते हैं, आप डिस्टर्ब हो सकते हैं। आपको सोच समझ के निर्णय लेना चाहिए। किसी भी पक्ष से अगर कोई आपको सलाह आती है तो आपको अपना भी विचार विमर्श करना चाहिए, अपना विवेक लगाना चाहिए। किसी की भी बात को मान के आप उस पर निर्णय न लें और वो काम न करें। अब हम बात करेंगे वृश्चिक की। नौकरी को लेकर जो आप यात्रा कर सकते हैं, यात्रा करनी पड़ सकती है, परिवार में थोड़ा सा कलह हो सकता है, उसके बचे आप। धनु की बात करें तो करियर को लेकर अच्छा समय शुरू हो गया है आपका धनु धनु राशि वालों के लिए।
प्रेम व वैवाहिक जीवन में अच्छा समय भी शुरू हो चुका है आपका। पुराने किसी मित्र से आपकी मुलाकात हो सकती है। अगर हम बात करेंगे मकर की, पैरों में आपको दर्द हो सकता है, करियर में मिला जुला प्रभाव ही देखने को मिलेगा, ज़्यादा आपकी करियर में अभी उन्नति के योग नहीं है। पारिवारिक समस्या का समाधान आप कर सकेंगे। अगर किसी प्रकार के आपके घर में कोई पारिवारिक समस्या चल रही है, पुराना विवाद है, तो आप अपनी भूमिका से उस विवाद को आप ख़त्म कर सकते हैं। कुंभ राशि वाले जो है आलसी करेंगे तो आपको समस्या होगी, आप नुकसान उठाएंगे, क्योंकि आपकी इस राशि में अभी वर्तमान में शनि है और शनि जो है वो आलस्य का कारण होता है, आलसी देता है। तो आपको आलसी से बचना चाहिए। अगर आप आलसी करेंगे तो आपका स्वास्थ्य भी खराब होगा, स्वास्थ्य खराब होने की संभावना है वैसे आपकी, पर थोड़ा सा आप आलसी को इग्नोर करें, समय पे अपना कार्य को कंप्लीट करें। आर्थिक मामलों में भी कुछ नई चुनौतियां आपको सामना करना पड़ेगी, व्यापार में हानि भी उठाना पड़ सकती है। अगर हम अब मीन राशि की बात करें तो आपका स्वास्थ्य जो है वो खराब रहेगा, है ना। आपको शरीर जकड़न टाइप रहेगा, आपके पैरों में, पीठ में, कमर में दर्द हो सकता है। आपको आपको निर्णय भविष्य को देख कर लेना है। आप अगर कोई कार्य शुरू कर रहे हैं या कार्य के बारे में सोच रहे हैं तो आपको जो है ना आगे आने वाले भविष्य के बारे में सोच समझ के निर्णय लेना चाहिए, वर्तमान को देख के निर्णय नहीं लेना चाहिए। क्योंकि अभी ये जो मीन राशि वालों के लिए जो है ना वो थोड़ा सा समय ठीक रहेगा, पर फिर भी आपको जो निर्णय लेना है वो आगे सोच समझ के निर्णय लेने की ज़रूरत है। क्योंकि हो सकता है कि आप आज डिसीजन ले रहे हो वर्तमान को देख के, लेकिन भविष्य में वो चीज़ आपके लिए आफत या मुसीबत खड़ी कर सकता है।
Deepak Pandey, Local18, Khargone.